नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। श्रीमद्भागवत महात्म्य पहला अध्याय। नारद जी का भक्ति से वार्तालाप। नैमिषे सूतमासीनमभिवाद्य महामतिम कथामृतरसास्वाद कुशलः शौनको ब्रवीत। एक समय नैमिषारण्य में विराजमान सूत जी को प्रणाम कर bhagwatkatha रूपी अमृत रस के आस्वादन में परम प्रवीण शौनक जी ने पूछा, हे सूत जी, आप अज्ञान रूपी अंधकार दूर करने में सूर्य के समान हैं। आप हमें कोई ऐसी उत्तम कथा सुनाएं जो कर्णप्रिय हो, जिससे भक्ति, ज्ञान और वैराग्य की प्राप्ति हो, माया जाल से छुटकारा मिले एवं विवेक का उदय हो। इस कली काल में जीव असुर भाव को प्राप्त हो गए हैं, नाना प्रकार के क्लेशों से पीड़ित हैं, इनकी दुख निवृत्ति कैसे हो? संसार में भगवत प्राप्ति का जो उत्तम साधन हो उसे कृपा कर आप हमें बताएं। सूत जी ने कहा, हे शौनक जी, भगवान की कथा के आप परम प्रेमी हैं, इसलिए मैं विचार कर आपको भगवत प्राप्ति का उत्तम साधन बताता हूँ। आप सावधान होकर इसका श्रवण करें। काल रूपी महासर्प के भय से बचने के लिए सुखदेव जी ने श्रीमद् भागवत का प्रवचन किया है। इसके श्रवण से भक्ति की वृद्धि एवं भगवान की प्रसन्नता होती है। संसार में इससे बढ़कर चित्त शुद्धि का दूसरा उपाय नहीं है। जब पूर्व जन्म के पुण्यों का उदय होता है तभी shrimad bhagwat katha श्रवण में रुचि होती है। bhagwatkatha अमृत से भी मधुर और महंगी है। जब सुखदेव जी राजा परीक्षित को यह कथा सुनाने सिंहासन पर बैठे, तब देवता अमृत का कलश लेकर उनके समीप आए और प्रणाम कर बोले, भगवान, आप यह अमृत ले लें, इसके पीने से राजा अमर हो जाएंगे और कथा रूपी अमृत हमें पिलाएं, जिससे हम कृतार्थ हो जाएं। सुखदेव जी यह सुनकर हंस पड़े और उन्हें अभक्त जानकर अमृत के बदले में कथा रूपी अमृत नहीं दिया। कारण मणि और कांच की तुलना कैसी। भागवत की कथा के श्रवण मात्र से राजा परीक्षित की मुक्ति देखकर स्वयं ब्रह्मा जी को ही बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने अपने लोक में तराजू लगाकर एक पलड़े पर जप, तप, यज्ञ, दान आदि बहुत से पुण्य साधन रखे और दूसरे पर श्रीमद् भागवत महापुराण को रखा। तौल में भागवत का ही पलड़ा भारी रहा। इस पर सबको बड़ा आश्चर्य हुआ और सबने भागवत को भगवान का साक्षात स्वरूप समझा। सप्ताह के रूप में इसका श्रवण करने पर यह भागवत निश्चित मुक्ति देती है। देवर्षि नारद ने पहले ब्रह्मा जी से इसका श्रवण कर सनकादि महर्षियों से इसके सप्ताह श्रवण की विधि सुनी थी। शौनक जी ने पूछा, हे सूत जी, सुना जाता है नारद जी तो प्रायः इधर उधर घूमते रहते हैं, वे एक जगह स्थिर रहते भी नहीं, तब उन्हें सप्ताह की विधि सुनने का अवसर कैसे मिला और सनकादि महर्षियों से उनका समागम कहाँ हुआ? सूत जी ने कहा, हे शौनक जी, मैं इस प्रसंग में आपको एक भक्तिपूर्ण इतिहास सुनाता हूँ जिसे मैंने सुखदेव जी से सुना था। एक समय सनकादि चारों महर्षि सत्संग के लिए बदरिकाश्रम गए। वहां नारद को व्यग्र चित्त देखकर उनसे उन्होंने पूछा, हे ब्राह्मण, आप उदास क्यों हैं? आपको किस बात की चिंता है? इतनी शीघ्रता से कहाँ जा रहे हैं और कहाँ से आ रहे हैं? हमें इसका ठीक ठीक कारण बताएं। नारद जी ने कहा, हे मुनीश्वरों, कर्मस्थली होने के नाते पृथ्वी को सर्वोत्तम समझकर मैं वहां गया था। उसमें काशी, प्रयाग, पुष्कर, गोदावरी आदि तीर्थों में भ्रमण करता रहा, किंतु मेरे मन को कहीं भी शांति नहीं मिली। सर्वत्र कली का आक्रमण देखा। मनुष्यों में सत्य, तप, दया, दान आदि कुछ भी नहीं रहा। वे केवल झूठ का अवलंबन कर अपना पेट भरते हैं। घरों में स्त्रियों का प्रभुत्व देखा, साला सलाह देते देखा गया। तरुणी प्रभुता गेहे श्यालको बुद्धिदायक। लोग कन्याओं का विक्रय करते हैं, स्त्री पुरुष आपस में झगड़ते हैं, मनुष्य मंद भाग्य एवं आलसी हो गए हैं। संत पाखंडी दिखाई दिए, विरक्त सन्यासी परिवार जुटाकर गृहस्थ बन बैठे हैं। दुराचारियों ने तीर्थों पर अड्डा जमाकर अश्रद्धा पैदा कर दी है। कहीं भी योगी, सिद्ध, ज्ञानी पुरुष दिखाई नहीं देते। कली रूपी दावानल से प्रायः सब साधन भस्म हो गए हैं। कली के ऐसे दोष देखकर मैं यमुना तट पर गया। वहां मुझे एक बड़ा आश्चर्य दृश्य दिखाई दिया, उसे आप सुने। वहां एक युवती दुखित चित्त बैठी थी। उसके पास दो बड़े बूढ़े अचेतन पड़े थे। वह उन्हें जगाती हुई रोदन करती चारों ओर दृष्टि डालकर अपने रक्षक को खोज रही थी।
बहुत सी स्त्रियां उसे धीरज बंधा रही थीं। मैं दूर से वह दृश्य देखकर कौतुकवश उसके निकट गया। मुझे देखते ही वह उठ खड़ी हुई और बड़ी विकलता से बोली, हे मुनिवर, आप थोड़ी देर रुककर मेरी चिंता दूर करते जाएं। आज बड़े भाग्य से आपका दर्शन हुआ है। आपके वचन से मुझे अवश्य शांति मिलेगी। यह सुनकर मैंने कहा, देवी तुम कौन हो? तुम्हारे पास ये अचेतन पड़े दोनों वृद्ध तथा सेवा में उपस्थित ये स्त्रियां कौन हैं? तुम्हें क्या दुख है? तुम मुझे अपने दुख का कारण बताओ। उस युवती ने कहा, हे मुने, मेरा नाम भक्ति है। ज्ञान और वैराग्य ये दो मेरे पुत्र हैं। काल के प्रभाव से ये वृद्ध हो गए हैं। ये स्त्रियां गंगा आदि नदियां हैं जो मेरी सेवा में उपस्थित हैं। फिर भी मुझे सुख नहीं। मैं द्रविड़ देश में उत्पन्न होकर कर्नाटक में वृद्धि को प्राप्त हुई। फिर धीरे धीरे गुर्जर आदि प्रांतों में पाखंडियों के द्वारा मैं क्षीण हो गई और मेरे ये पुत्र भी बूढ़े हो गए। परंतु इस वृंदावन के प्रभाव से मैं तो युवती हो गई, किंतु मेरे पुत्रों का वृद्धत्व नहीं घटा। लोक में माता वृद्ध एवं पुत्र युवा देखे जाते हैं, पर यहाँ विपरीत हो गया। इसी शोक से मैं व्याकुल हूँ। आप इस वैषम्य का कारण बताएं। अब मैं इस स्थान को भी छोड़कर अन्यत्र जाने का विचार कर रही हूँ। राजा परीक्षित ने इस अधार्मिक कली को आश्रय ही क्यों दिया, जिसके आते ही सब वस्तुओं का सार नष्ट हो गया। नारद जी ने कहा, हे देवी, मैं तुम्हारे दुख का कारण समझ रहा हूँ। तुम चिंता न करो, भगवान तुम्हारा दुख अवश्य दूर करेंगे। जिस दिन भगवान पृथ्वी छोड़कर अपने धाम को चले गए, उसी दिन से इस पृथ्वी पर कली का आक्रमण हुआ। दिग्विजय करते समय राजा परीक्षित ने उसे मारना चाहा था, किंतु वह उनके पैरों पर जा गिरा। दयावश राजा ने उसका सारभूत गुण लेकर उसे छोड़ दिया। वह सारभूत गुण यह है, यत्फलं नास्ति तपसा न योगेन समाधिना तत्फलं लभते सम्यक कलौ केशव कीर्तनात्। जो फल अन्य योगों में योग समाधि से भी दुर्लभ था, वह इस योग में केवल भगवान नाम कीर्तन से प्राप्त हो जाता है। इसी एक गुण के कारण राजा ने उसे मारा नहीं। यद्यपि उसने तप, तीर्थ, ध्यान, कथा आदि सभी के सार खींच लिए हैं। विप्रैर्भागवती वार्ता गेहे गेहे जने जने कारिता कणलोभेन कथासारस्ततो गतः। अत्युग्र भूरि कर्माणो नास्तिकारौरवा जनाः तेऽपि तिष्ठन्ति तीर्थेषु तीर्थसारस्ततो गतः। कुछ अल्पज्ञ ब्राह्मणों ने लोभ से बिना बुलाए घर घर में जाकर भागवती कथा का प्रचार कर दिया, इससे कथा का सार नष्ट हो गया। अत्यंत क्रूर कर्म करने वाले नास्तिक पापी मनुष्य तीर्थों में निवास करने लगे, इससे तीर्थों का सार नष्ट हो गया। मनुष्यों की प्रकृति आसुरी हो गई है, यह पृथ्वी स्पर्श योग्य नहीं रह गई, सर्वत्र अनाचार फैला हुआ है। तथापि ऐसे समय में जो धैर्य धारण कर रहता है वही ज्ञानी अथवा पंडित है। वृंदावन की भूमि के ही संयोग से तुम्हें युवावस्था प्राप्त हो गई है, पर यहाँ भी तुम्हारे इन पुत्रों का कोई ग्राहक नहीं है, इसलिए इनका वृद्धत्व नहीं गया। तुम चिंता ना करो, यह युग का धर्म है, इसी से भगवान भी इसे सहन कर रहे हैं। सूत जी कहते हैं, हे शौनक, यह सुनकर भक्ति बोली, आप धन्य हैं, बड़े भाग्य से मुझे आपका दर्शन हुआ। अब मेरा दुख अवश्य दूर हो जाएगा। जिन आपके उपदेशों से पांच वर्ष का बालक ध्रुव माया को जीतकर ध्रुवलोक को प्राप्त कर सका, उन परम मंगलमय भगवत कृपा पात्र आपको मैं प्रणाम करती हूँ। सकल कुशल पात्रम ब्रह्मपुत्रम नतास्मि। पद्म पुराण अंतर्गत श्रीमद् भागवत माहात्म्य का पहला अध्याय समाप्त।